दोस्तों, ये है ray-Ban meta। ये यूनिक टाइप के smart glasses है जो कि इंडिया में अवेलेबल नहीं है और ये जो प्रोडक्ट है ये मैंने बार्सिलोना से ख़रीदा था। एमडब्ल्यूसी में मैं जब गया था तो वहाँ से मैंने इसे ख़रीदा हुआ है। जैसे कि मैंने कहा ये इंडिया में अवेलेबल नहीं है, smart glasses है। इसमें बेसिकली माइक्रोफोन्स है, स्पीकर्स है और कैमरास दिया हुआ है। प्लस ये इंटेलिजेंट features के साथ में आता है। बहुत ही बढ़िया still फोटो शूट करता है और videos भी ये रिकॉर्ड करता है, लेकिन 60 सेकंड्स के videos वो भी पोर्ट्रेट फॉर्मेट में, मतलब कि जो शॉर्ट्स और रील्स के फॉर्मेट होते हैं वर्टिकल फॉर्मेट, उसमें रिकॉर्डिंग करता है। अब देखिए, अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो इसके बहुत सारे अलग-अलग डिज़ाइंस अवेलेबल हैं। ये है Ray-Ban का वेफेरर और कलर ऑप्शंस भी अवेलेबल है। प्लस ये जो लेंस आप देख रहे हैं ये बेसिकली ट्रांजिशन लेंस है। एक्चुअली जब मैंने ये Ray-Ban का meta ख़रीदा था तो मैंने जो गॉगल्स ऑप्शन है वो सेलेक्ट किया था। इसे मैंने हाल ही में अपडेट किया हुआ है ट्रांजिशन लेंसेज से। जब मैंने इसे ख़रीदा था तो इस पर इस प्रकार के लेंसेज थे। ये बेसिकली गॉगल लेंसेज हैं, ये देखिए इसमें जो कलर्स है ये चेंज नहीं होता है, लेकिन ये ट्रांजिशन ऑप्शंस में भी अवेलेबल है। ये जो ट्रांजिशन लेंसेज हैं ये बेसिकली जब आप धूप में जाते हैं तो इसका जो कलर है ये चेंज हो जाता है, बहुत ही जल्दी चेंज हो जाता है। और जब आप फिर से जैसे कि इस रूम में आ जाते हैं जहाँ पर धूप नहीं है तो इसका जो कलर है ये एक तरह से ट्रांसपेरेंट हो जाता है। तो ये जो अपडेट है मैंने बाद में किया हुआ है। इनफैक्ट जब मैंने इसे ख़रीदा तो मैंने सोचा कि ये जो गॉगल्स टाइप है ये अच्छा रहेगा, लेकिन ये जो ग्लासेस है ये इतना बढ़िया है, इतना बढ़िया है कि एक तरह से आपको एक डिस्क्रीट ऑप्शन देता है फ़ोटोज़ शूट करने का या फिर वीडियो शूट करने का। फॉर एग्जांपल मैंने इसे पहना हुआ है और अगर किसी को पता नहीं कि ये एक smart glasses है, मैं इस प्रकार से फ़ोटोज़ शूट कर सकता हूँ, आपको पता भी नहीं चलेगा कि मैंने फ़ोटो शूट किया हुआ है, या फिर मैं वॉइस कमांड्स भी दे सकता हूँ। तो ये जो चीज़ है बहुत ही मुझे पसंद आया। और इनिशियली मैंने सोचा कि ये जो ग्लासेस है अगर मैं इसे आउटडोर यूज़ करूँगा तो उसके लिए इस प्रकार के जो लेंसेज है गॉगल्स टाइप ये ठीक रहेगा, लेकिन मैंने देखा कि इंडोर में भी ये काफ़ी काम में आता है, खास करके अगर हम इवेंट्स में जाते हैं तो वहाँ पर भी ये जो चीज़ है काफ़ी काम में आ सकता है। वहाँ पर मैं फ़ोटो शूट कर सकता हूँ इसे यूज़ करके। इसके साथ में भी मैं जा सकता था अंदर, लेकिन थोड़ा सा अजीब लगता है। वैसे जो गॉगल्स टाइप ग्लासेस है इससे जो विजन है ये थोड़ा सा डार्क हो जाता है, बट फिर भी मैं देख पाता हूँ, ऐसा कोई इशू नहीं है। लेकिन जो दूसरा व्यक्ति है, अगर मैं रूम में हूँ जहाँ पर इतना ज़्यादा लाइटिंग नहीं है, तो उस सिचुएशन में जो दूसरा व्यक्ति है उसे काफ़ी अजीब लगेगा कि मैं गॉगल्स पहन के उस रूम में खड़ा हूँ। तो ये जो ऑप्शन है ट्रांसपेरेंट वाला, ये मुझे लगता है कि काफ़ी बढ़िया ऑप्शन रहेगा। और ऑफकोर्स अगर आप ये ट्रांजिशन लेंसेज के लिए जाते हैं तो जो कॉस्टिंग है ये भी बढ़ जाता है। अब ये जो ग्लासेस है ray-Ban meta, जो कि मैंने बार्सिलोना से ख़रीदा था, ये मुझे पड़ा तकरीबन थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास ये जो लेंसेज है इसके साथ में। लेकिन अगर मैं ट्रांजिशन लेंसेज के साथ में जाता तो मेरा जो प्राइसिंग है ये हो जाता था तकरीबन थर्टी फाइव थाउजेंड या थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास। फिर से मैं आपको बता दूं, ये जो प्रोडक्ट है ये इंडिया में अवेलेबल नहीं है और इसके साथ में ये केस मिलता है। इनफैक्ट जो बॉक्स पैकिंग है ये देखिए इस प्रकार की है। इसका मैंने अनबॉक्सिंग का शॉर्ट बनाया था और ये देखिए इस टाइप की बॉक्स पैकिंग में आता है। meta व्यू करके जो एप्लीकेशन है उसके लिए क्यूआर कोड दिया हुआ है, लेकिन अगेन आप इसे डाउनलोड नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये इंडिया में अवेलेबल नहीं है। आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा प्ले स्टोर में कि This app is not available for your location. तो बेसिकली आपको जो ए पी के फाइल्स है उसे अलग से डाउनलोड करना पड़ेगा, जो प्रोसेस है अलग है। और ये जो बॉक्स है इसमें आपको ये क्लॉथ मिलता है, ये सॉफ्ट क्लॉथ जो लेंसेज है उसे साफ़ करने के लिए। और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ये केस मिलता है। अब ये जो केस है ये बेसिकली चार्जिंग केस है। अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर चार्जिंग पॉइंट्स दिया हुआ है और ये जो ग्लासेस है इसके नीचे भी यहाँ पे देखिए चार्जिंग पॉइंट्स दिया हुआ है। तो जब मैं इन ग्लासेस को इस प्रकार से फोल्ड करता हूँ और ये देखिए मैं इसमें डालता हूँ, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये लाइट जलना शुरू हो गया है। और ये देखिए अब ये ग्लासेस को चार्ज कर रहा है। इसमें जो बिल्ट इन बैटरी है केस के अंदर और जो ग्लासेस की बैटरी है काफ़ी चल जाती है। 36 आवर्स का यूसेज टाइम आपको मिल सकता है चार्जिंग केस के साथ में, ये जो केस है इसके साथ में। वैसे काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है, लेकिन अगर आप ज़्यादा वॉइस कमांड्स यूज़ करेंगे तो जल्दी जो बैटरी है ये ड्रेन हो जाएगा, लेकिन जो बटन्स दिया हुआ है उसे यूज़ करके काफ़ी चल जाएगी। और जब कभी आपको इसे यूज़ करना है तो आप इसे खोल सकते हैं एंड यूज़ करना है। प्लस यहाँ पर ये एक बटन दिया हुआ है, इनकेस अगर आपको रीसेट करना है तो ये बटन याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। केस की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है एक्चुअली ये। आ, ये ना सिर्फ इस गॉगल्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है बल्कि चार्जिंग भी करता है। तो ये आपको खोना नहीं है। ये जो ग्लासेस है जब आप इसे पहनते हैं तो आपको एक नोटिफिकेशन मिलता है जिससे आपको समझ में आ जाएगा, इमीडिएटली समझ में आ जाएगा कि जो स्पीकर की क्वालिटी है एकदम एक्सीलेंट लेवल की है। ये जो ग्लासेस है इसके ऊपर ये देखिए यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है, इसे प्रेस करके आप एक बार प्रेस करेंगे तो फोटो शूट करेगा और प्रेस एंड होल्ड करेंगे तो वीडियो रिकॉर्डिंग करेगा। और ये जो मॉडल मैंने सेलेक्ट किया हुआ है देख सकते हैं कि एकदम ट्रांसपेरेंट टाइप का है, अंदर जो सर्किटरी है वो विजिबल है, काफ़ी इंटरेस्टिंग दिखने वाला मॉडल है। ब्लैक ऑप्शन में भी अवेलेबल है लेकिन उसमें ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन नहीं है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग कलर मुझे लगा और ख़ास करके इन लेंसेज के साथ में। लेकिन अब फ़िलहाल मैं इस रूम में हूँ और मैं Transition Lenses यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन जब मैं धूप में जाऊँगा तो इसका जो कलर है ये भी ऑलमोस्ट इसी प्रकार का हो जाएगा, ब्राउन कलर। नोज़ सपोर्ट है, ये भी काफ़ी अच्छा है, एक्चुअली काफ़ी कंफर्टेबल है। और यहाँ पे देखिए स्पीकर्स दिया हुआ है। तो ये लीजिए जो ग्लासेस है इसे मैं पहन लेता हूँ और जब आप इसे पहनते हैं तो ऑटोमेटिकली ये डिटेक्ट करता है कि आपने इसे पहना हुआ है और ये एक्टिवेट हो जाता है। यहाँ पर ऐसा लगता है जैसा कि कैमरा है, लेकिन ये कैमरा नहीं है, लाइट है और यहाँ पर एक्चुअली कैमरा है। ये जो बटन है यहाँ पर, इसे अगर मैं एक बार प्रेस करूँ, यहाँ पर जो लाइट है एक टाइम ब्लिंक होगा, मतलब कि मैंने फ़ोटो शूट किया हुआ है। और अगर मैं इसे प्रेस एंड होल्ड करूँ तो यहाँ पर जो लाइट है ये कंटिन्यूसली ऑन होगा, मतलब कि मैं वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। तो ये जो ऑप्शन है ये इसलिए दिया हुआ है ताकि लोगों को पता चले कि मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। और फिर से एक बार प्रेस करूँगा तो ये ऑफ हो जाएगा। इनफैक्ट यहाँ पर भी अंदर की तरफ भी एक लाइट जलती है, मैं इसे ऑन करता हूँ तो ये देखिए यहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा। यहाँ पर भी अंदर की तरफ एक लाइट जलती है जिससे मुझे पता चल जाएगा कि रिकॉर्डिंग ऑन है। वैसे एक मिनट के बाद ऑटोमेटिकली वीडियो रिकॉर्डिंग ऑफ हो जाएगा और जो still फोटोज़ हैं एक बार शूट करने के बाद एनीवे एक ही बार काम करता है। ये जो ग्लासेस है बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है क्योंकि आपको एक तरह से हैंड्स फ्री एक्सपीरियंस देता है। कभी कभार ऐसा होता है कि आपके सामने कोई सिचुएशन है और आपको फोटो शूट करना है, बटन प्रेस कीजिए एंड इमीडिएटली शूट कीजिए, या फिर okay Meta shoot a photo.
इसने एक फ़ोटो शूट कर लिया है। तो काफ़ी आसान है। इसी प्रकार से मैं वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकता हूँ। Okay Meta, start video recording, और इसने वीडियो रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया है। और इनकेस मुझे अगर वीडियो को स्टॉप करना है तो मैं okay Meta stop video recording, ये मुझे कमांड देना है और इसने अब जो वीडियो है इसे बंद कर दिया है, रिकॉर्डिंग बंद हो गया है। और जो मैंने कमांड दिया था okay Meta stop video recording, तो वो जो पार्ट है वो इसमें स्टोर नहीं होता है, उसके पहले का जो पार्ट है वीडियो पार्ट वो स्टोर होगा। तो काफ़ी इंटेलिजेंट सिस्टम है। अब इसमें thirty two G B storage space दिया हुआ है और जब आप अपने एप्लीकेशन के साथ में जो कि फ़ोन में है उसके साथ में कनेक्ट करेंगे तो जो डेटा है, जो भी चीज़ आपने शूट किया हुआ है, चाहे वो still फोटो हो या फिर videos हो, वो ट्रांसफ़र हो जाएगा और इमीडिएटली इसमें जो स्टोरेज है थर्टी टू जी बी का उसमें से डिलीट हो जाएगा। तो कभी भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ज़्यादा स्पेस यूज़ हो रहा है अनलेस आपने कनेक्ट नहीं किया है फ़ोन के साथ में। और मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि जो वीडियो रिकॉर्डिंग होता है ये होता है टेन एटी पी में एट थर्टी एफ पी एस में, वो भी वर्टिकल फॉर्मेट में। इसकी जो स्पीकर की क्वालिटी है ऑसम लेवल की है और इसमें जो बिल्ट इन माइक्रोफोन दिया हुआ है, इनफैक्ट इसमें पांच माइक्रोफोन्स हैं और उसके कारण जो डेप्थ आता है जब रिकॉर्डिंग होता है तो काफ़ी अमेजिंग है। आपको एग्जैक्टली जब आप वीडियो देखते हैं तो आपको समझ में आएगा कि कौन कहाँ से बात कर रहा है। तो काफ़ी amazing audio as well as videos ये रिकॉर्ड करता है। मैंने इससे बहुत सारे शॉर्ट्स शूट किया हुआ है, शेयर किया हुआ है सोशल नेटवर्क्स पर। हो सकता है कि आप में से काफ़ी लोगों ने देखा होगा, लेकिन मैं आपको दिखा भी रहा हूँ यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर। तो मुझे खास करके ये जो ग्लासेस है काफ़ी पसंद आया है। लेकिन बेस्ट चीज़ ये है कि आपको कोई चीज़ कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, फॉर एग्जांपल स्मार्टफोन्स। और कभी-कभार ऐसा होता है कि आपके सामने कोई शॉट है और आपके पास जो स्मार्टफोन है उसे आपको खोलना है, अनलॉक करना है, कैमरे को ऑन करना है, तब तक जो शॉट है वो निकल जाता है। इससे आप इमीडिएटली कैप्चर कर पाएंगे। तो ये जो प्रोडक्ट है फ़िलहाल तो इंडिया में अवेलेबल नहीं है। ये अगर आप चाहें तो इंटरनेशनल मार्केट से ऑर्डर कर सकते हैं, लेकिन उसके ऊपर आपको कस्टम ड्यूटी लगने वाली है। और इन केस अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं अब्रॉड तो वहाँ पर आप जाके जो Ray-Ban का स्टोर है वहाँ से आप इसे ख़रीद सकते हैं। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा कि आप जो ट्रांजिशन ऑप्शन अवेलेबल है, जो कि मैंने अब अपडेट किया हुआ है, मतलब कि जो ग्लास है ये क्लियर है, लेकिन जैसे ही मैं धूप में जाऊँगा तो ये डार्क हो जाएगा। ये ऑप्शन के लिए जाइए, क्योंकि ये अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो इस प्रकार के माहौल में, इस प्रकार के डार्क एनवायरनमेंट में भी आप इसे यूज़ कर पाएंगे। Transition Lenses का एक डिसएडवांटेज है, खास करके अगर आप ड्राइविंग करते हैं उस दौरान, क्योंकि जो कार्स होती है इनमें ऑलरेडी एक फिल्म लगा होता है जिससे जो यूवी लाइट्स है वो ब्लॉक हो जाते हैं, तो वैसे सिचुएशन में ये फिर से वाइट हो जाएगा। और ज़्यादा करके जब मैं ड्राइविंग करता हूँ धूप में तो गॉगल्स पहनना मुझे पसंद है, तो उस समय मैं इसे यूज़ नहीं कर पाऊँगा। तो ये एक छोटा सा डिसएडवांटेज है। अभी जो Ray-Ban का meta है इसमें बहुत सारे अपडेट्स आने वाले हैं आगे चल के, जिसमें बेसिकली देखिए इसमें ऑलरेडी कैमरा दिया हुआ है। मैं कमांड के ज़रिए ये जो meta है इसे कह सकता हूँ कि फ़ोटो शूट करें, और कमांड भी दे सकता हूँ कि जो फ़ोटो है उसे व्हाट्सएप पर शेयर करें। और आगे चल के जो अपडेट्स आने वाले हैं उसमें ऐसा होगा कि मैं मेरे सामने कोई ऑब्जेक्ट है, मैं इस meta को पूछ सकता हूँ कि सामने क्या है, वो मुझे बता सकता है। क्योंकि देखिए बहुत सारे पॉसिबिलिटीज़ हैं। ऑलरेडी इसमें कैमरा है, प्लस ये आपके फ़ोन के साथ में कनेक्टेड है, तो बहुत कुछ कर सकता है।
मेरे लिए जो सबसे इंटरेस्टिंग फीचर होगा वो होगा ट्रांसलेशन। फॉर एग्जांपल, अगर मैं सामने कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है दूसरे भाषा में और मुझे वो समझ में नहीं आ रहा है नेचुरली, तो ये जो ग्लासेस है मैं इसे कह सकता हूँ कि मुझे बताए कि सामने क्या लिखा हुआ है। फ़ोटो शूट करेगा और फिर उसे कन्वर्ट करेगा और मुझे सुनाएगा कानों के ज़रिए। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है जो कि मुझे लगा। वैसे जो Ray-Ban के meta ग्लासेस है ये आपको कैसा लगा कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए। और आप चाहेंगे कि ये इंडिया में आए, I am sure आप में से काफ़ी लोग चाहेंगे, तो ये भी कमेंट्स करके मुझे आप बता सकते हैं। देखते रहिए।